नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे UPSSSC के अब तक की अपडेट की। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि government Job से संबंधित जानकारी आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। दोस्तों बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो कि अपने पेंडिंग रिजल्ट्स का इंतज़ार कर रहे हैं, जिन लोगों का पेपर ख़राब हो गया है वो आगामी परीक्षाओं का इंतज़ार कर रहे हैं। तो दोस्तों अभी रिज़ल्ट का क्या स्टेटस है, जैसे कि आप लोगों को पता है दोस्तों कि जब से लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है यूपीपीएससी तो कुछ ना कुछ नोटिस जारी करता रहता है, एक दो रिजल्ट भी जारी कर दिए, मगर दोस्तों UPSSSC ऐसा शांत बैठा हुआ है जैसे कि कोई हरकत ही नहीं हो रही है। यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो वीडियो का एक नोटिफिकेशन डाला था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उसके बाद से कोई भी अपडेट किसी भी प्रकार का वेबसाइट पर अभी तक नहीं आया। तो दोस्तों अगर रिजल्ट के बारे में हम बात करें, जो अभी तक जानकारी मिल पा रही है अनऑफिशियल सूत्रों से, तो वो जानकारी दोस्तों ये है कि आपका जो लोअर का रिजल्ट है, lower pcs और एक और लोअर वाला पुराना वाला बाकी था, उनके तो एक तरीके से रिज़ल्ट आपको नेक्स्ट मंथ में देखने को मिल सकते हैं। और यदि हम बात करें नई भर्तियों की, तो नई भर्ती में जैसे कि आपने चर्चाओं में सुना ही होगा, एक तो लेखपाल है सबसे मोस्ट अवेटेड, जो कि अलग-अलग कोचिंग संस्थान ने तो इसके लिए फ़ीस जमा कराकर बैच भी स्टार्ट कर दिए हैं। अभी ये तक क्लियर नहीं हो पाया है दोस्तों कि जो पीईटी वाली बात थी कि वो लेखपाल वाली भर्ती पर एप्लीकेबल होगी या नहीं होगी, अभी तक ये भी चीज़ें क्लियर नहीं है। और क्योंकि पीईटी के बारे में अभी तक आयोग ने खुलकर अपनी तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिस भी जारी नहीं किया है, पीईटी के बारे में जो भी हमें खबर मिली है वो समाचार पत्र के माध्यम से मिली है। तो मुझे लगता है कि हो सकता है कि पीईटी के बारे में पहले उद्घोषणा की जाए कि भाई पीईटी का क्या स्वरूप रहने वाला है। और ये भी हो सकता है दोस्तों पीईटी में जैसे कि मैथमेटिक्स वगैरह की बात की जा रही है, अगर मैथ को ज़्यादा रोल दिया गया या उसे ज़्यादा ही वेटेज दिया गया मैथ को, तो बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं UPSSSC की तैयारी करने वाले जिनकी मैथ इतनी स्ट्रांग नहीं है। तो अब देखना पड़ेगा कि भाई ऐसे लोगों को फिर मैथ में भी जो है तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी भी आप देखेंगे Junior assistant या फिर स्टेनोग्राफर ऐसी परीक्षाएँ हैं जिसके अंदर अभी तक मैथ पूछी ही नहीं जाती थी, मगर पीईटी में अगर आ जाता है तो फिर ये देखने वाली बात होगी। मगर दोस्तों हाँ, ये बात तो क्लियर है कि जो लोग मैथ से घबराते हैं या फिर जिनकी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है वो अपने चकबंदी अधिकारी वाले पे ही फोकस करें, क्योंकि ये बात तो कंफर्म है कि इस पे पीईटी लागू नहीं होगा, क्योंकि ये जो है आपका पुराना एडवर्टाइजमेंट है।
और ये भी हो सकता है दोस्तों कि यदि सरकार की तरफ से इस तरीके का प्रेशर आए कि भाई हमें रिक्रूटमेंट जल्दी चाहिए, जैसे कि चाहे वो लेखपाल की हो या फिर जो अभी दोस्तों एक लोअर की एक नई भर्ती के लिए भी जो है अधियाचन पहुंच रहा है और साथ में नई Junior assistant की भर्ती के लिए भी, तो यदि सरकार की तरफ से ये आया, क्योंकि अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया पीईटी का, तो हो सकता है कि पीईटी ये कह दें कि भाई अगले साल से लागू किया जाए, इस साल की भर्तियों पर लागू ना किया जाए। ये डिपेंड करेगा कि सरकार की तरफ से क्या ऑर्डर आता है, ठीक है। तो चकबंदी अधिकारी, जिन लोगों की मैथ कमज़ोर है वो अपना उस वाले भी भर्ती करें। और इससे भी अच्छा ये है दोस्तों, जो अभी आपके पेंडिंग स्टेज रह गई हैं, जैसे कि मान लीजिए आप लोगों का लोअर वाला एग्ज़ाम ठीक ठाक हुआ है। और दोस्तों लोअर वाले में मैं एक बात बताता हूँ, कई लोग ऐसे हैं जिनके नंबर अच्छे कहाँ से बन रहे हैं, कई लोगों के नंबर कम भी बन रहे हैं। और उसका कारण ये भी है कि शिफ्टों में एग्ज़ाम हुआ था ये वाला, है ना। और शिफ्टों का मतलब दोस्तों ये है कि कई लोग थे एक अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट जो बता रहे हैं वो आसान आई थी थोड़ी सी, और एक अक्टूबर की जो फर्स्ट शिफ्ट थी वो जो है मतलब ठीक ठाक थी। तो अभी इसके अंदर नॉर्मलाइजेशन होना है और नॉर्मलाइजेशन में जो है कई लोगों के इसमें नंबर बढ़ेंगे भी, नॉर्मलाइजेशन हो गई। उसके अलावा दोस्तों बात यह है कि मुख्य परीक्षा के लिए कितने लोग बुलाए जाते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया है जो कि कट ऑफ को इफेक्ट डालने वाला है। क्योंकि दोस्तों अभी देखा जाए lower pcs की जितनी भी पोस्टें हैं, मैंने आपको कई बार बताया है ये बात कि बहुत ज़बरदस्त है। आप ये मान लीजिए कि अपर पीसीएस के बाद अगर किसी के पास पावर है, एग्जीक्यूटिव पावर, वो आपके lower pcs की पोस्टों के पास ही मिल पाएगी, ठीक है। तो जो भी अभ्यर्थी लोअर के लिए डेडिकेटेड हैं, आप लोग अपनी तैयारी में और बढ़ाइए, क्योंकि इसका कंपटीशन जो है वो और ज़्यादा टफ होने वाला है, ठीक है। चाहे वो चकबंदी अधिकारी की नौकरी हो या फिर अधिशासी अधिकारी की नौकरी हो, ये सभी बहुत ज़बरदस्त नौकरियां हैं। और दोस्तों हमारी जो मॉक टेस्ट की सीरीज़ है वो चल रही है मंडे टू सैटरडे रात को ग्यारह बजे, आप उसका भी हिस्सा बन सकते हैं और अपने ज्ञान का परीक्षण करते रहें। दोस्तों देखा जाए तो जो भी एग्ज़ाम के अंदर आने वाला है वो सब किताबों में है। आपको अगर दो चार मोटी मोटी किताबें दे दी जाए ना, तो ये मान लीजिए कि उसमें से पेपर आ जाएगा, मगर बात यह है कि परीक्षा सेंटर पर याद नहीं आता है। तो रिकॉल कैसे किया जाए इन सब चीज़ों को, इसका एक तरीका है प्रैक्टिस, कि कितनी ज़्यादा प्रैक्टिस की जाए, वो भी मॉक टेस्ट की। इसीलिए मैं मॉक टेस्ट करवा रहा हूँ और आपसे बार-बार कहता हूँ कि आप मॉक टेस्ट में ज़रूर आइए। और ये मॉक टेस्ट इसीलिए मैंने लाइव रखे हैं। अगर ऑफलाइन रखूँगा दोस्तों तो आप इंटरेक्टिव नहीं हो पाएगी क्लास, इसीलिए मैंने लाइव रखा है। लाइव तीस से चालीस मिनट तक चलता है लाइव मॉक टेस्ट, और रात को ग्यारह से साढ़े ग्यारह के बीच में। तो आप चाहें उसका हिस्सा जल्दी से जल्दी बनिए। और दोस्तों जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।